नई विधानसभा का गठन होने जा रहा है। वीरेंद्र जी, स्वागत आपका। ये पिछले 48 घंटे से जो तूफान मचा हुआ है ना, ये अकल्पनीय है UTTAR PRADESH के भीतर। आप बताओ, आपका अनुभव क्या कह रहा है और आज दिन भर पावर कॉरिडोर में और अपोजिशन के कॉरिडोर्स में क्या चलता रहा?
ब्रजेश जी, एग्जिट पोल पर तो बहुत सारी बातें हो चुकी हैं, कोई सच मान रहा है कोई झूठ, लेकिन ब्यूरोक्रेसी में अभी भी एक वर्ग है आशंकित है, वो कल का इंतजार कर रहा है रिजल्ट क्या होगा।
हम्म।
उनके गले एग्जिट पोल उतर नहीं रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, पार्टियां हैं, और जिस बीजेपी को फायदा दिखाया जा रहा है उनके नेताओं को भी बहुत ज़्यादा ये हजम नहीं हो पा रहा होगा।
हम्म।
आज इस चर्चा में एग्जिट पोल के साथ साथ इस बात पर भी जाना होगा कि अब भारत की रा-, राजनीति और UTTAR PRADESH की राजनीति किस दिशा में जाएगी, इसकी लीडरशिप अब आगे किस तरह की होगी और UTTAR PRADESH और भारत का भविष्य अब कैसा होगा। क्योंकि UTTAR PRADESH देश का सबसे बड़ा सूबा है, राज्य है, सबसे ज़्यादा सीटें देता है। केंद्र की जो सरकार बनती है वो UTTAR PRADESH पर बहुत कुछ निर्भर करती है। आज ये दिशा तय करेगा ये चुनाव। अब कुछ घंटे बचे हैं, अगर बीजेपी जीतती है तो ये तय हो जाएगा कि अब बीजेपी के जो अश्वमेध यज्ञ का घोड़ा है, अब इसको अगले 10 साल तक कोई रोक नहीं सकता। इसको रोकने की अंतिम कोशिश UTTAR PRADESH में अखिलेश यादव ने की है। अखिलेश यादव एक ऐसे नेता बनकर उभरे हैं जिन्होंने बीजेपी को कड़ी टक्कर दी है। मैंने कल आपको कहा था कि ये लड़ाई यूक्रेन और रसिया की तरह है, जहां अखिलेश जेलेंस्की की तरह लड़ रहे हैं, चाहे बंकर में बैठ के लड़ना पड़ रहा हो और चाहे जितना नुकसान हो जा रहा हो, लेकिन एक एक विधानसभा तक वो गए और बीजेपी की बहुत बड़ी नेताओं की फौज के सामने वो टकराए।
अभी तक तो राष्ट्रीय चैनल ही गए थे यूक्रेन, आप तो यूपी के चुनाव को ही यूक्रेन उठा ले गए वीरेंद्र जी, कमाल के।
मैं इसलिए कह रहा हूं कि बीजेपी
हम्म।
के लिए ये चुनाव उसके भविष्य के लिए निष्कंटक रास्ता बनाएगा उनकी सत्ता के लिए। वो निष्कंटक राज करेगी आने वाले समय में, अगर इस देश में, इस प्रदेश में ये बदलाव नहीं हुआ तो। आप देखिए कि अखिलेश अगर सूबे के मुख्यमंत्री बनते हैं, समाजवादी पार्टी अगर जीतती है, तो बीजेपी की राजनीति पे क्या असर जाएगा, इस देश की राजनीति पे क्या असर पड़ेगा। ममता बनर्जी तेलंगाना के सीएम, दिल्ली के मुख्यमंत्री, झारखंड के मुख्यमंत्री, ये सब एक UTTAR PRADESH से अगर उनको ताकत मिल जाए, अखिलेश यादव अगर यहाँ से मुख्यमंत्री बन गए तो शायद देश की राजनीति में वे बहुत बड़ा उथल पुथल करेंगे। और बीजेपी इस चीज से वाकिफ है, इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेके बीजेपी के सारे नेताओं ने पूरी ताकत लगाई।
जी।
हम इस देश में हम लोग बचपन से एक कहावत सुनते आते थे कि भाई रुपया पैसा हो तो सब टाटा अंबानी मंत्री सांसद विधायक न बन जाते। आज वो बात सही साबित हो रही है कि इस देश में जिसके पास धन बल है वो हर चुनाव जीत सकता है। पैसे से अगर सट्टा बाजार इस देश के हर सियासत को, हर चुनाव को प्रभावित करता है तो उद्योगपति चुनाव बनकर, चुनाव जीतकर सांसद और विधायक क्यों नहीं बन सकता, मंत्री और मुख्यमंत्री क्यों नहीं बन सकता?
अच्छा, आज कई जगह से ईवीएम चोरी की शिकायतें, कुछ कार्रवाई भी हुई है, ये क्या पूरा मामला और इसमें कितनी सच्चाई आप पाते हैं? बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है कल से।
देखिए, ईवीएम को लेकर चुनाव आयोग के जो निर्देश हैं, जहां जहां उनका पालन नहीं हुआ वहां पर ये गड़बड़ियां हुई। कुछ जगहों पर बैलेट बॉक्स मिले हैं। ये अधिकारी ऐसा काम क्यों करते हैं जो चुनाव की शुचिता पर सवाल खड़ा हो? हम ये मानते हैं कि लोकतंत्र में ईवीएम इतना सुरक्षित है कि उसमें बेईमानी नहीं की जा सकती।
हम्म।
ईवीएम को बदला जा सकता है, हैक नहीं किया जा सकता। देश में केजरीवाल ने तीन बार प्रचंड बहुमत से इसी ईवीएम के दम पर दिल्ली में सरकार बनाई है। ममता बनर्जी भी इसी ईवीएम से चुनकर आई हैं। विपक्ष के तमाम नेता,
नहीं, ईवीएम पर सवाल नहीं उठाया गया, ईवीएम की चोरी पर सवाल उठाए गए।
चंद्रशेखर, ईवीएम की चोरी पर
ईवीएम पर अभी सवाल नहीं उठा है।
देखिए, हमारे यहाँ चोर तो गली गली में है। अरे चोर चोरी जाए, हेरा फेरी ना जाए, बेईमानों की कमी है। तमाम अधिकारी तमाम पार्टियों के एजेंट हैं, ये निष्ठा साबित करने के लिए चोरी करा देंगे, तो इसमें कोई शंका नहीं कि ये नहीं हो सकता। लेकिन जिस तरह से विपक्ष ने इसको मुद्दा बनाया है, उससे आपने देखा होगा भाई, जब
विपक्ष कहाँ बोल रहा है? मैं तो देख रहा हूँ सिर्फ समाजवादी पार्टी बोल रही, संपूर्ण विपक्ष नहीं बोल रहा है।
नहीं तो समाजवादी पार्टी की बात कर रहा हूं भाई, विपक्ष में जब हाथी को बैठा दिया एग्जिट पोल ने एकदम कि वो हूं हाँ भी नहीं कर पा रही है, करवट लेना होगा तो क्रेन मंगानी पड़ेगी तब दूसरी तरफ ढकेल पाएंगे उसको, उसको तो एकदम बैठा दिया।
हम्म।
कांग्रेस बूढ़ी गाय की तरह हो गई, न दूध दे पा रही न गोबर। क्या कांग्रेस को कौन पूछेगा? कोई जो है अब वही है कि इंतजार किया जा रहा है कि देखो शायद कोई नया आ जाए।
हम्म।
तो कुल मिलाकर यह है कि आपने एक चीज और गौर किया होगा कि पुरी साहब अब मोदी जी की तरह दाढ़ी रखा रहे हैं।
जी वीरेंद्र जी हम्म।
इनकी दाढ़ी में, हाँ, इनकी दाढ़ी में आप देखिएगा वही भाव भंगिमाएं हैं।
हाँ अच्छा, ये बात मैं नोटिस नहीं किया। जरा इनको स्क्रीन पे लाओ भाई पुरी जी को। हाँ हम्म।
लेकिन आप देखिए कि इस, इस देश में एक मौका था,
हाँ ठीक कहा आपने भाई वीरेंद्र जी। क्या भाई पुरी जी ये क्या कर कह रहे हो? हाँ वीरेंद्र जी कंटिन्यू। हाँ
देखिए इस देश में एक वक्त था कि ये बैलेट पेपर चोरी ना हो, बॉक्स चोरी ना हो, पोलिंग बूथ पे पुलिस लगाई जाती थी।
हम्म।
आज उल्टा हो गया, अब पुलिस की रखवाली कर रहे हैं पब्लिक। पहले पब्लिक गुंडा मवाली अपराधी से बैलेट पुलिस बचाती थी, संवेदनशील सेंटर बनाए जाते थे, विधानसभा होती थी। अब संवेदनशील मतगणना हो गई है। अब आप देखिए कि पुलिस कोनो हेर फेर न कह दिए, ये लिए जनता की निगरानी कर रही है। क्या विचित्र संयोग है और इस देश में कैसी कैसी स्थितियां बन रही हैं।
जी।
लेकिन जिस तरह से एग्जिट पोल आया है वो ये सोचने पे मजबूर करता है कि बीजेपी ने ऐसी क्या घुट्टी पिलाई है। क्या बीजेपी का राष्ट्रवाद सर्वोपरि हो गया है या बीजेपी का लाभार्थी वो उसके साथ आ गया है? और अगर ऐसा हुआ है तो ये मान के चलिए कि आने वाले वक्त में चुनाव में अब जातीय बंधन टूट जाएंगे, क्योंकि लाभार्थी हिंदू भी है, मुस्लिम भी है, दलित भी है, ओबीसी भी है। अगर उसने सिर्फ विकास के नाम पर वोट दिया, लाभ के नाम पर वोट दे दिया, तो इसका मतलब जातिवाद अब काम नहीं करेगा आगे।
अच्छा, कई दर्शक पूछ रहे हैं कि भाई VIRENDRA SINGH से पूछिए कि कल अपडेट कैसे दिलवाएंगे, उन्होंने क्या व्यवस्था की है, चुनाव के नतीजे कैसे पता चलेंगे?
कल पूरे UTTAR PRADEsh के एक एक पोलिंग, एक एक मतगणना सेंटर से हमारे संवाददाता आपको अपडेट देते रहेंगे। 300 से ज़्यादा बड़ी फोर्स हमने लगाई है। हम ऑथेंटिक सूचना देंगे, ना किसी की पढ़।
फोर्स लगाया है कि रिपोर्टर लगाया है?
ये भी एक सेना है जो जनता को इंफॉर्मेशन उपलब्ध कराती है, ऑथेंटिक उपलब्ध कराती है, मैनिपुलेटेड नहीं, किसी को बढ़त नहीं दिखाएंगे, जो सत्यता होगी वो बताएंगे इस प्रदेश की जनता को, जो उसका हक है।
अच्छा अच्छा, तो सबसे पहले देंगे आप कल नतीजे? अच्छा अच्छा, ओके, सही सही बताएंगे जी।
भाई सब जब एक ही करवट सोए रहे हैं, जब पूरे कुएं में भांग पड़ जाए तो कुछ लोगों को तो आगे आना पड़ेगा, सच्चाई के साथ रहना पड़ेगा।
जी। तो कल आपकी फोर्स देगी मतलब अपडेट पहले?
ये पूरे UTTAR PRADEsh में हम सबसे पहले नतीजे देंगे, रुझान देंगे, सवेरे छह बजे से देंगे।
जी।
और इस प्रदेश में और देश के लोग देखेंगे कि BHARat SAMACHar सबसे ऑथेंटिक सूचना देगा। लोगों को BHARat SAMACHar पर बने रहना है।
जी, कंक्लूड करें जी।
लेकिन आज राजनीतिक दलों के लिए, नेताओं के लिए कहा जाता है जीवन में, जीवन एक संग्राम है, संग्राम है, लड़ना पड़ता है। जो नहीं लड़ सकेगा वो नहीं बढ़ेगा। कल के चुनाव परिणाम इस देश की दशा फिर से तय करेंगे। बहरहाल चुनाव में लोगों का ईमान डगमगाता है, जमीर डगमगाता है, तमाम सारे हथकंडे अपनाए जाते हैं, लोग कदम कदम पर बदलते हैं। ऐसे लोगों के लिए एक साहित्यकार ने लिखा है कि अभी जमीर न बेचो, अभी है कम कीमत, मतगणना हो जाने दो, भारी उछाल आएगा। और आज हुकूमत और सियासत दोनों का दस्तूर है यह, जिसके हाथ में लाठी होगी भैंस वही ले जाएगा। और अब हवाएं करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जान होगी वह दिया रह जाएगा।
वाह, बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बहनों भाइयों, आज इस।